आज का वीडियो देखने के बाद तो आप भी बोलोगे वाह यार ये तो बेस्ट सोल्यूशन है, क्योंकि आज लफड़ा ही खत्म हो जाएगा HDMI की टेंशन का। अब नॉर्मली क्या होता है ना, हम जो भी projector या tv यूज़ करते हैं उसमें कई बार हमें HDMI का प्रॉब्लम मिलता है। प्रॉब्लम का मतलब एक HDMI पोर्ट, और कई बार वो पोर्ट भी ख़राब हो जाता है। अब ख़राब हो जाता है तो उसको तो फिर रिपेयर कराना पड़ेगा, लेकिन जो बेसिक प्रॉब्लम आती है ना वो आती है सिंगल HDMI पोर्ट की। अब वो projector में भी हो सकती है और आपके tv में भी हो सकती है। और आपके पास आजकल डिवाइसेस बहुत सारे होते हैं, और मान लो कि यार दो डिवाइस या तीन डिवाइस आप कनेक्ट करना चाहते हो अपने tv या projector पे, और tv या projector पे आपको एक ही HDMI का पोर्ट मिल रहा है, उस केस में आपको होती है दिक्कत। तो इसका सोल्यूशन है ये HDMI का स्विच। तो इसको मैंने अभी रिसेंटली लिया है, मैं काफ़ी पहले भी इसको यूज़ करता था। तो इसकी Unboxing कर लेते हैं और मैं बताता हूं कि एक HDMI पोर्ट को हम तीन HDMI पोर्ट में कैसे चेंज कर सकते हैं। यानी कि आपका कोई गेमिंग डिवाइस, आपका सेट टॉप बॉक्स या फायर TV स्टिक, तीनों को हमेशा कनेक्टेड आप रख सकते हैं सिंगल HDMI पोर्ट होने के बावजूद भी इस गैजेट की मदद से। तो अब बार बार दिक्कत नहीं होगी आपको बार बार HDMI की तार निकालने की और लगाने की। तो मैं बताता हूं कि कैसे ये प्रोडक्ट काम करता है। ये है HDMI switch. तो ये HDMI जो स्विच है वो इस तरीके से मिलता है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक मिल जाएगा। मैं फिलहाल मैं इस प्रोडक्ट को यहाँ से बाहर निकाल लेता हूँ। तो हमें यहाँ पे इस तरीके का ये स्विच देखने को मिलता है। अब इसमें सिंगल HDMI तार है। अब इसको आप चाहो तो अपने tv पे लगा लो, या फिर मैं यहाँ पे projector का आपको टेस्ट करके दिखाऊंगा, तो projector पे मैं इसको लगाने वाला हूँ। तो अब मेरे projector में एक HDMI पोर्ट जो है उसमें मेरे को इस स्विच को लगाना है कुछ इस तरीके से। मैं यहाँ पे इसको लगा देता हूँ। अब यहाँ पे हमें तीन पोर्ट्स मिल जाते हैं। तो अब मैं यहाँ पे तीन डिवाइस एक साथ कनेक्ट कर सकता हूँ, यानी कि मैं अपना tv बॉक्स कनेक्ट कर सकता हूँ, अपना लैपटॉप कनेक्ट कर सकता हूँ, अगर कोई गेमिंग कंसोल है उसको भी कनेक्ट करके रख सकता हूँ। तो एक projector पे मैं अब तीन HDMI डिवाइस को कनेक्ट कर सकता हूँ और सिर्फ एक स्विच की मदद से जो है वन टू थ्री यहाँ पे स्विच दे रखा है, तो इस स्विच की मदद से जो है मैं अपने डिवाइसेस का आउटपुट इस पे ले सकता हूँ। मैं आपको एक डेमो करके दिखाता हूँ। अब यहाँ पे मैं आपको डिस्प्ले क्लियर इसलिए नहीं दिखा पा रहा हूँ क्योंकि देखो यहाँ पर डिस्टेंस की प्रॉब्लम है, लेकिन मैं आपको जो एक्चुअल प्रॉब्लम है उसका सोल्यूशन यहाँ पे बता ही रहा हूँ। तो मेरे HDMI switch पे अभी आप देख रहे हो सामने स्पाइडरमैन जैसा दिख रहा है, वो मेरे लैपटॉप का जो है डिस्प्ले वहाँ पे आ रहा है। और देखो यहाँ पे स्विच पे लाइट जो जल रही है वो ये वाली जल रही है, क्योंकि ये वाली HDMI केबल मेरे लैपटॉप से आ रही है। अगर मैं यहाँ पे स्विच दबाऊंगा, क्योंकि मुझे स्विच करना है अब इसको, तो स्विच करने के लिए, क्योंकि जो मेरे tv बॉक्स से आ रही है स्विच, मुझे उसका डिस्प्ले चाहिए, तो आप सामने दीवार पे देखो, क्योंकि यहाँ projector लगा रखा है, मैं ये स्विच दबाऊंगा और tv बॉक्स का डिस्प्ले आ जाएगा। ये मैंने स्विच दबाया, लाइट अब सेंटर वाली जल गई और डिस्प्ले tv बॉक्स का आ गया। तो मैं मल्टीपल टाइम्स इसको स्विच कर सकता हूँ। मैंने दो डिवाइस यहाँ पे कनेक्ट करे हैं और स्विच होने के कुछ देर के बाद डिस्प्ले आता है। जैसे मैंने अब ये दबाया, अभी मेरा लैपटॉप जो है वो स्टैंड बाय पे चला गया है, तो मुझे एक बार माउस का कर्सर हिलाना पड़ेगा उसका।
ठीक है, तो अब यहाँ पे tv बॉक्स का डिस्प्ले आ गया और सेंटर वाली लाइट जल रही है जो tv बॉक्स से HDMI आ रही है। मैं फिर से दबाऊंगा, थोड़ा सा समय लगता है यहाँ पे, और समय लगते ही यहाँ पे डिस्प्ले चेंज हो जाता है। तो इस तरीके से आप अपने HDMI devices को स्विच कर सकते हैं। तो होपफुली ये प्रोसेस आपको क्लियरली समझ आ गया होगा। आप इसको अपने tv या फिर अपने projector के साथ में यूज़ कर सकते हैं इस HDMI switch को, और यहाँ पे एक बटन की मदद से आप अपने डिवाइसेस को स्विच कर सकते हैं। तो अगर अब आपके tv में एक ही HDMI का पोर्ट था या फिर projector में जैसे एक HDMI का पोर्ट है और मुझे दो चीज़ें कनेक्ट करनी होती है, आप तीन चीज़ें कनेक्ट कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे दो ही कनेक्ट करी है, तो आप इस HDMI switch को खरीद सकते हैं। इसका लिंक जो है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। होपफुली ये वीडियो आपके काम की होगी। पसंद आई है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। अगले वीडियो में दिखाऊंगा कुछ और गैजेट्स।